क्या बात है, मान गया आपको, तकड़ी स्पीड में आए आप।
हाँ, अरे काय की स्पीड है भाई, अब तो टांगे नहीं चलती।
Hello everyone, welcome back to akshay dilaik vlogs. I hope आप सब सही होगे, स्वस्थ होगे। तो आज मैंने जो व्लॉग है इतने सुबह शुरू किया है क्योंकि इसके पीछे भी रीज़न है। तो सबसे पहले आप मेरे पीछे देख रहे होगे, आई नो आई नो, तो आपको मैं सबसे पहले व्यू दिखाता हूँ। सबसे पहले इस व्लॉग को भी शुरू करता हूँ। तो आप सभी लोगों को हैप्पी स्नोफॉल और आप बोल सकते हैं हैप्पी लोहड़ी। और ये साल की सबसे पहली बर्फ़ जिसका मैं इंतज़ार कर रहा था। मैंने सोचा था जहाँ हम लास्टा धार पे थे वहाँ पे गिरेगी, बट ऐसा नहीं हुआ। हम आए अपने पुराने गांव और यहाँ पे थोड़ा सा काम था, वो काम भी मैं आपको बताता हूँ। तो आप सबसे पहले तो इस बर्फ़ का आनंद लीजिए। आज तो दूर दूर तक हर जगह बर्फ़ है, आज नो कॉम्प्रोमाइजेशन, आज हर जगह बर्फ़ दिखेगी आपको, बल्कि इवन यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा बर्फ़ है। अभी भी बर्फ़ पड़ रही है, अगर आपको दिख रहा होगा हल्की हल्की सी, पर अब रुक भी गई है। अब I don't know आज मौसम कैसा रहता है। I am very happy और ये एक हिसाब से सरप्राइज गिफ्ट भी हो चुका है हम सब के लिए। सुबह उठते ही एकदम इतना, इतनी बर्फ़ देखने को मिल रही है। मैं आपको बताऊं मैं सुबह उठा क्यों। सबसे पहले मुझे जलाना है चूल्हा। चूल्हा क्यों जलाना है? क्योंकि आज की जो पूजा होने वाली है वो इस जो पुराना घर है यहाँ के चूल्हे से आग जाएगी हर जगह को। तो सबसे पहले मेरे को यहाँ पे चूल्हा जलाना पड़ेगा। और ये देखिए, अगर आपको इधर भी दिखाऊं आसपास तो इधर भी बर्फ़ पड़ी है। उससे पहले मुझे चूल्हे को करना पड़ेगा साफ। एक और इंटरेस्टिंग बात बताऊं मैं आपको, तो लाइट है ही नहीं, तो हमें ऐसे ही शूट करना पड़ेगा। और ये वो चूल्हा है जहां हमें जलाना है। सबसे पहले इस चूल्हे को साफ करना पड़ता है। तो दादी तो नहीं उठे हैं तो सोचा मैं कर लेता हूँ, और फिर इसमें आग लगानी पड़ेगी।
हाँ
दादी भी उठ चुके हैं क्योंकि अभी इसको चूल्हे को थोड़ा सा इस मिट्टी के साथ पवित्र करना होता है।
हाँ हाँ, देखते हैं।
तो मैं, आप कर रहे हो कि मैं करूं?
चलते हो तो होना ही है जो
चलो आप कर लो, मैं फिर आग जला लूंगा।
हाँ,
तो थोड़ी सी इसको पवित्र करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो दादी अब यहाँ से आग कहाँ के लिए जाएगी?
नहीं, ऊपर देखते पूजने के लिए।
अच्छा, भगवान की पूजा के लिए यहाँ से इस चूल्हे से आग जाएगी।
हाँ तो हाँ देख
अच्छा, तो अभी पंडित जी भी आएंगे, उनका भी वेट <laughs> इंतजार करना पड़ेगा।
हाँ, दो दो तीन लकड़ी मोटली मोटली लगा ली बस।
ठीक है, मैं जलाता हूँ आग।
बस।
तो अगर मैं शक्ति की बात करूं, अभी मैंने आग जलाई और लाइट भी आ गई। ये होती है देवता महाराज की शक्ति। और मुझे डर था कि ल-, आग जलेगी कि नहीं, आग में से जल चुकी है। तो मैं थोड़ी लकड़ियां भी लगा देता हूँ। मैंने एक चीज सोची थी कि अगर इस बारी बर्फ पड़ेगी तो मैं लास्ट आधार पे ही होऊंगा, अपने कमरे में सोऊंगा और जब सुबह उठूंगा आराम से बर्फ का नजारा दिखूंगा। तो ऐसा होता नहीं है जैसा आप चाहो। हर साल सोचता था, ऐसा कभी भी नहीं हुआ। आज से पहली सालों में मुझे बाहर रहना पड़ा। इस साल सोचा था कि लास्ट आधार रहूंगा, बट इस साल भी ऐसा पॉसिबल नहीं हुआ क्योंकि मैं यहाँ पे आ गया हूँ पुराने घर में। तो जहाँ जैसा नसीब होता है आपको वैसा ही जाना पड़ता है, क्या करे। तो अभी मैं यहाँ पे आग जला चुका हूँ और पंडित जी का वेट करता हूँ। बाकी सब वापस हो चुके हैं। तो मैंने सोचा कि जब एक बार उठ चुके हैं तो सोना क्या, ऐसी सुबहें फिर नहीं आती है। यहाँ देखिए आग जो है ना बिल्कुल एक जबरदस्त तरीके से लग चुकी है।
तो अभी सुबह के आठ बजने वाले और सबसे पहली जो किरण रोशनी की आ रही है वो वहाँ पार पहाड़ पे आ रही है। वाह और आपको सब कुछ धुंधला दिखाई दे रहा होगा क्योंकि बर्फ़ के बाद थोड़ा सा धुंधला हो जाता है। ये देखो पंडित जी भी आ चुके हैं, अगर आपको दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ ऊपर है नेचुरल बॉडी। तो पंडित जी अभी नेचुरल बॉडी के पास जा रहे हैं पानी लेने, क्योंकि बहुत पवित्र पानी होता है और यही पानी जो है देवता महाराज जी को शुद्धि के लिए चाहिए होता है। ये देखिए, ये पहुँच चुके हैं यहाँ ऊपर। पंडित जी पानी लेके आ चुके हैं और ये वहीं से सीधा मंदिर की तरफ़ को जा रहे हैं और फिर आग लेने ये नीचे को आएँगे। डेडिकेशन देखो, इतनी बर्फ़ में भी पंडित जी पहुँच चुके हैं, ये है आस्था। तो मैं तो सुबह सुबह फ्रेश हो गया और दादी चले गए थे सेकंड राउंड के लिए सोने के लिए। आप क्यों उठ गए फिर इतने जल्दी?
अब हमने पूजा पाठ देवता के पास जाना है, हैं मत्थे टकाने भगवान से आशीर्वाद लेने देवी देवता से अपने बाकी क्या है बाकी कुछ नहीं है बर्फ़ गिर गई है।
क्या बात है, मज़ा आया आपको बर्फ़ देख के?
अब ये बोलते थे कि नहीं नहीं महारे भैया ऐसा नहीं होता भगवान किसी को खत्म नहीं करता। ये भगवान थोड़ा ये सबक सिखाता है हम्म?
हाँ जी। हाँ।
ये सबक जो है आदमी को पता चलता है कि भाई हमने क्या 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 नहीं किया। ईश्वर है मालिक तो बैठा हुआ है ये किसी को अगर खत्म करेगा तो भगवान की भी क्या है कुछ नहीं है। भगवान की दया दृष्टि सबके ऊपर है सुख शांति देगा।
तो ऐसी बर्फ़ में आप लास्टा धार चलोगे?
देखते यार अभी कुछ नहीं हो रहा अभी तो हमने पूजा पाठ अरे परे घूम।
अरे शाम के टाइम तक।
हाँ तब तो देखें थोड़ा।
हो सकता है पिघल जाए तब तक बर्फ़।
हाँ अगर साफ़ रहा ना हो जाएगा।
हाँ जी।
अगर और गिरी तब तो देखेंगे भी तब तो मानना नहीं हमने।
तो हमने दादी ना कपड़े लाए ना कुछ, हम ऐसे ही आए हुए हैं।
तो कपड़े हमने क्या करने भाई कौन से हमने कौन से इसमें जाना डांस में हमने तो एक जगह में बैठना चूल्हे के पास सेकना है कल चले पड़ेंगे फिर ऐसा कर।
<laughs> बिल्कुल, पंडित जी भी आ चुके हैं और चूल्हे में जो आग है इस कदर है।
हाँ
वाह, बढ़िया दादी ने एक और लक्कड़ लगा दिया ताकि एकदम गर्म रहे।
हाँ हाँ अरे
सबसे पहले तो दरवाज़ा बंद करना पड़ेगा, ठंडी हवा आ रही है यहाँ से। तो पंडित जी आ चुके हैं, नमस्कार पंडित जी, कैसे हैं आप?
नमस्कार। नमस्कार जी बढ़िया सर आप सुनाइए।
आपको मानना पड़ेगा आपकी डेडिकेशन के लिए इतनी बर्फ़ में भी आप जो है ना सुबह ही पहुँच गए यहाँ पे।
सर ये तो अब प्राचीन काल की प्रथा है पहले से लेकर चला है।
हाँ
हमारे बुजुर्ग आपके जो बुजुर्ग थे
हाँ
हाँ जी,
लगभग मेरे ख्याल चार बजे उठ जाते थे।
क्या बात है।
हाँ हाँ
ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करते थे
हाँ हाँ
हाँ जी,
और उसके बाद देवता का भी स्नान होता था
हाँ
क्या बात है।
और उसके बाद पूजा होती थी।
हाँ जी।
तो आप हमें ये बताएँगे कि ये आग यहाँ से ले जानी पड़ती है, ये क्यों ज़रूरी है?
ये ऐसा जी ये जो देवता है शिरगुल
हाँ जी।
बंधन बैल का
ये आपके बुज़ुर्ग ने लाया हुआ है और हमारे बुज़ुर्ग साथ में थे और उन्होंने ये इस देवता महाराज को लाया और ये आपके ही कर कमलों द्वारा इस देवता का पूजन
हाँ जी। बिल्कुल।
हाँ।
किया जाता ठीक है जी।
इत्यादि होता है। और तब से जो है ये आग यहीं से जाती है।
जाती है।
तो अभी इस आग का करेंगे क्या है? मतलब कहाँ ले जानी पड़ती है?
अब ये मंदिर में ले जानी पड़ती
फिर इसका क्या करेंगे वहाँ पे?
मंदिर में जाए देवता देवता
पूजन होता है जिससे।
अच्छा इससे पूजन होगा।
हाँ जी हाँ जी।
अच्छा अच्छा अच्छा। और ये जो स्पेशल चीज़ है इसमें ले जाते हैं आप।
हाँ जी।
इसको क्या बोलते हैं?
इसको बोलते हैं जी धनारा।
धनारा। हाँ जी हाँ जी हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ जी।
और इससे फिर वो धुएँ और ऐसे देते हैं ना?
हाँ जी हाँ जी।
अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ धूप धनारा वही होता हाँ।
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो अभी हम लोग जा रहे हैं मंदिर। तो हम सब बहुत ज़्यादा लकी है, मैं भी, कि हमें ये देखने को मिलेगा कि होता क्या है, क्योंकि ये मेरी ज़िंदगी का पहला साझा है, साजी है और लोहड़ी भी है आज। तो किस तरह से होता है, क्या होता है अभी मैं देखता हूँ, आपको भी दिखाता हूँ। बाप रे बाप, हैं जी? अरे, इतनी ठंड में नंगे पाँव पर ठंड नहीं लग रही है। जय भोलेनाथ, जय प्रभु। अब जैसे जैसे समय चेंज हो रहा है, टाइम आगे बढ़ रहा है तो व्यू भी चेंज हो रहा है। और ये देखिए सामने मैंने बताया था यहाँ से रोशनी निकल रही है तो हो सकता है कि मौसम थोड़ा सा साफ भी हो जाए और गांव के कुछ और लोग भी आए हैं, शामिल हुए इसमें। और ये इतनी बड़ी पूजा है कि सब मिलजुल कर इसमें हाथ बटाएंगे।
मकर संक्रांति।
और पंडित जी अंदर, हाँ जी
ये मकर संक्रांति का पर्व।
हाँ जी हाँ, इसके बारे में बताओ कि ये आज का पर्व क्यों इतना बड़ा है और क्या है।
ये जो मकर संक्रांति है जी, आज के दिन जो है सूर्य मकर राशि में प्रवेश होते हैं।
हाँ जी। अच्छा जी।
हाँ जी। और साथ में सूर्य उत्तरी गोलार्ध में चले जाते हैं, उत्तरायण होता है जी। और ये बहुत बड़ी साजी कहते हैं इसको। और इसमें देवताओं का स्नान भी होता है और पूजन करते हैं लोग, बड़े बड़े तीर्थों में स्नान करते हैं इसलिए हरिद्वार है।
अच्छा जी। हाँ जी हाँ जी। जैसे या आपने हरिद्वार भी जाते हैं, अभी काफी सारे लोग स्नान के लिए हरिद्वार गए हैं।
हाँ जी हाँ जी, हरिद्वार है, काशी है और गया इत्यादि में तीर्थों में लोग बड़ा स्नान करते हैं जी।
हाँ जी
इस साजी का बड़ा महत्व कहा गया है जी।
बिल्कुल। तो ये है हमारा मंदिर, अंदर से कुछ इस तरह से दिखते हैं। ये सामने देवता महाराज जी, आप सबके दर्शन भी करवा देते हैं। जय देवता महाराज। और अभी यहाँ पे पूजा होने वाली है शुरू। तो ये देखो आप सामने वाली जो चोटियां हैं किस तरह से इतनी ज़्यादा बर्फ़ है। अभी मैं आपको उज्जवल का घर भी दिखाता हूँ। ये सामने है उज्जवल का घर, यहाँ देखो कितनी बर्फ़ पड़ी है और ये जंगल देखो कितना खूबसूरत लग रहा है। और अगर वहाँ आसपास में कहीं होता तो और ज़्यादा खूबसूरत लगता, बट दूर से चलो अच्छा है। दादी भी सुबह सुबह आ चुके हैं और इतनी ठंड में आपको ठंड नहीं लग रही है? नीचे बर्फ़ है।
ठंड तो लग रही।
आप इधर को मत आओ, इधर को जाओ, इस तरफ को आ जाओ थोड़ा, यहाँ पे ठीक हो गया ना। इधर तो बहुत ज़्यादा बर्फ़ है अभी। और ये सुबह की मॉर्निंग किरणें निकलनी शुरू हो चुकी है और पूजा भी शुरू होने वाली है। तो what a blessing.
यहाँ पे शिवलिंग की भी स्थापना की गई है तो यहाँ पे भी पुजारी जी जो है पूजा करेंगे। और अभी आपको मैंने बताया था कि धूप आ गई थी, पर मौसम जो है निरंतर चेंज होते ही जा रहा है। अब I don't know आज का क्या वेदर फोरकास्ट होगा, पर जो भी होगा अब दादी को भी मनाना होगा कि वापस भी जाना है। पूजा तो यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। तो दादी अब कहाँ जा रहे हैं आप?
अब जाऊँगी मैं, मेरी बहन की बेटी की पोती हुई है।
बहन की बेटी की पोती। अच्छा यहाँ गाँव में ही जा रहे हैं आप?
गाँव में, यही है गाँव में।
अच्छा पंडित जी भी आ गए तो अभी अच्छा ये चूल्हे को भी पूजा करना होता है ना?
हाँ जी हाँ जी
अच्छा अच्छा। हर घर में जाके चूल्हे को पूजा करना होता है पंडित जी को तो इसको इस तरह से पूजा जाता है। अच्छा आप अभी जा रहे हो पूरे गाँव में?
हाँ।
ठीक है, जाओ जाओ आप।
अब एक जाऊँगी मैं, सबके, सबसे मिल के आऊँगी, है ना?
हाँ जी। गुड, ऑल द बेस्ट, घूमो और टाइम से आना आपने, अगर हमने परे जाना है।
हाँ। मेरा टाइम लगे, लग जाने दो चार घंटे।
दो चार घंटे। मेरे को नहीं लगता आपका इरादा है वापसी जाने का लास्ट आधार।
चलो बाबा तो देखते हैं ना।
मतलब तीन चार बजे तक तो आ जाना, तब चल पड़ेंगे।
हाँ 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 हाँ।
आपको वापसी जाने में लगेंगे दो घंटे आज।
हाँ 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 हाँ।
बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी, आप आए और पूजा संपन्न भी हो गई। आपने सारे घर में दे दिया इसको पूजा?
हाँ जी।
Okay okay.
अब इसके बाद हम शंठा जाएँगे माता के मंदिर।
अच्छा माता के मंदिर भी जाना पड़ेगा?
हाँ जी हाँ जी।
तो आपने वहाँ कुल देवता के मंदिर भी जाना होगा ऐसा?
कुल देवता के मंदिर तो मैं नहीं जा पाऊँगा क्योंकि मेरी जो है यहाँ पर पूजा करनी पड़ती है शंठा में।
अच्छा। अच्छा दो जगह है आपके पास, एक यहाँ पे एक।
देवी मा हाँ देवी माता का देवी माता को भी पूजना पड़ता है जी और हर घर में जाना पड़ता है।
अच्छा। शंठा में भी हर घर में जाना पड़ेगा?
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
क्या बात है। तो आपका आधे से ज़्यादा दिन तो इसी में ही चला जाएगा फिर।
तो क्या करेंगे ये तो अब पहले से लेकर चला है हमारे बुज़ुर्गों से लेकर हम ही पूजते हैं जी यहाँ पर जो हमारी फैमिली है ये देवी माता के पुजारी हम हैं।
बिल्कुल कार्य। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। ठीक। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी। बस थोड़ी सी धूप आने की देरी थी और मैक्सिमम बर्फ़ जो है वो निकल चुकी है और दादी का दौरा भी हो चुका है पूरा।
हाँ।
पूरे गाँव में घूम चुके हैं सुबह नौ बजे से चार बज रहे अब।
हाँ। ऐसा है ना, गाँव में इतना प्यार, इतनी इज़्ज़त, इतनी रिस्पेक्ट करते लोग कि भाई हे हम बोल नहीं सकते, भगवान तेरी दया, तेरी दृष्टि बहुत अच्छे हमारे गाँव में।
हाँ जी। हाँ जी। बिल्कुल। हाँ जी।
बहुत है बच्चे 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 है और बुज़ुर्ग तो है ही नहीं अब कोई।
तो मैं आपसे एक और सवाल पूछना चाह रहा था कि यहाँ पे मेरा ये जन्म स्थान भी यही वाली जगह है तो आप बता सकते हो मेरा जन्म कहाँ हुआ है?
हाँ यहाँ ऊपर में।
अच्छा ये तो ये है जी ओबरा, गाय वाला ओबरा, यहाँ पे हुआ है मेरा।
हाँ फिर ऊपर तीसरी मंजिल, दूसरी मंजिल।
किस किस का जन्म हुआ है यहाँ?
ते पहले वह मेरी पोती रुबीना सबसे बड़ी फिर रोहिणी उससे छोटी फिर कृष्ण कन्हैया।
अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म। हाँ जी, मेरा नाम कृष्ण कन्हैया।
हाँ।
<laughs> तो तीन बच्चों का यहाँ पे जन्म हुआ है। तो ये काफ़ी लंबी स्टोरी है, कभी और इसको विस्तार से सुनाएँगे।
हाँ।
तो बस फ़िलहाल के लिए मुझे लगा, याद आया तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर लूँ।
हाँ।
और यहाँ पे परे है बुआ। हेलो बुआ, कैसे हैं आप? काम बुआ काम कर रहे हैं अभी तो।
बुआ काम में फंसी।
तो अब हम लोग वापस लास्टाधार जा रहे हैं। बड़ी मुश्किल से दादी को मनाया है, क्योंकि दादी को सब लोग रोक रहे थे, यहीं रुको यहीं रुको। तो एक दो घर में गया मैं, बाकी घर में नहीं जा पाया, क्योंकि मुझे थोड़ा सा खांसी जुकाम भी था, बच्चे भी थे तो मैंने सोचा कहीं ये ना हो कि वायरल सबको फैल जाए, मैं तो चला जाऊँगा, फिर यहाँ पे <laughs> बाकी लोग बीमार हो जाएँगे। और अब मैं और दादी निकल पड़े वापसी घर की तरफ़। तो दादी का सामान भी मैंने उठा लिया है। दादी को बोला, आप आराम आराम से आओ, क्योंकि दादी को थोड़ा सा चलने में टाइम लगता है। अब यहाँ तो बर्फ़ बिल्कुल क्लियर है, मैंने आपको दिखाया और दिखा देता हूँ, पर हो सकता है परे जहाँ हम जा रहे हैं लास्टाधार वहाँ पे थोड़ी बहुत रही हो, क्योंकि वहाँ पे कई जगह धूप नहीं पड़ती है। I hope रही हो तो वहाँ पे भी आपको बर्फ़ दिखा देंगे। तो यहाँ तो देखो आप आसपास धूप लगने के कारण सारा साफ हो गया है, चाहे नीचे देखो चाहे ऊपर देखो। तो जी कैसा लग रहा है आपको एक दिन पूरा रेस्ट करके?
बढ़िया।
दादी भी सुबह जल्दी उठ गए थे और दादी ने भी काफ़ी ज़्यादा मदद की, चूल्हा साफ किया है ना, और काफ़ी अच्छा रहा वैसे, है ना दादी सुबह भी।
हाँ। भगवान के अपने देवी देवते के लिए। हाँ बहुत बहुत बढ़िया।
और दादी भी बर्फ़ में, इतनी बर्फ़ में नंगे पाँव वहाँ पे ऊपर मंदिर के पास खड़े थे।
हाँ। खड़े।
मानना पड़ेगा आपको, काफ़ी हिम्मत है आप में, ईश्वर की कृपा है।
हाँ। चलो जी इसकी कृपा है प्रभु की। सुख शांति भी यही इसने ही देनी है दुख भी इसने ही देना जो कुछ है। और ध्यान इसका है भगवान का हमारा कुछ नहीं है।
चलो फिर चलते हैं फिर धीरे धीरे आगे को।
हैं चलते। हाँ।
तो हम लोग माता रानी के मंदिर भी पहुंच चुके हैं और यहाँ पे भी कोई बर्फ़ नहीं है, सारा साफ हो चुका है। I hope Lastadhar में हो थोड़ी बहुत तो, ताकि थोड़ा सा लगे हमें। आपको लगता है लास्टाधार में होगी?
हम्म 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 हम्म।
है?
और क्या?
चलो हाँ चलो देखते हैं।
हमारे तो परे को तो अभी काफ़ी बर्फ़ हो गई।
तो आप लोग आज माता रानी जी के भी दर्शन कर लो।
हम्म।
आज तो माता रानी के दरबार का गेट भी खुला है और जय हो माता रानी, सब लोगों को आशीर्वाद देना, ब्लेसिंग्स देना। तो हम लोग लास्टाधार पहुंच चुके हैं। बर्फ़ के अवशेष बताई जाए तो मेरी गाड़ी में थोड़े से दिख रहे हैं। ये जो वाइपर पे लगा है थोड़ा सा, थोड़ी सी बर्फ़ टिकी है ये और ये। और यहाँ से सामने वाली वैलीज में अभी भी बर्फ़ है और हमारे यहाँ पे टॉप पे जो है अभी तक बर्फ़ है, नहीं पिघली है। और दादी भी साथ साथ पहुँच ही गए। क्या बात है, मान गया आपको, तकड़ी स्पीड में आया आप।
हाँ। अरे काय की स्पीड है भाई अब तो टांगे नहीं चलती।
फिर भी बहुत अच्छा स्पीड में है दादी आप।
है? एक घंटे पौने घंटे में यहाँ पहुँच गए।
मान गए तो एक घंटे में नॉर्मल आदमी भी एक घंटे में ही पहुँचता है।
हाँ
चलते चलते ना।
है ना?
हाँ जी।
इक्यासी बयासी साल की उम्र में है?
तिरासी। हाँ जी।
यहाँ देखो इनको।
बिल्कुल मान गए। तो यहाँ देखिए सामने अगर मैं चौपाल दिखाऊँ तो चौपाल में भी अभी तक बर्फ़ है।
हाँ।
तो काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ पड़ी है इधर उधर।
साल में डेढ़ फुट बर्फ़ गिरी है।
कितना?
डेढ़ फुट।
डेढ़ फुट। किसने? आपकी बहन बोल रहे थे?
हाँ।
क्या बात है, दादी की बहन का फ़ोन था, वो बता रहे थे डेढ़ फुट बर्फ़ गिरी है चौपाल में।
बोलते हैं कि भाई हाँ। हाँ।
और यहाँ से नीचे अगर लास्टा धार हम पहुँच चुके अपने घर की तरफ़ को बताऊँ तो यहाँ पे भी हल्की हल्की बर्फ़ है, कीचड़ बहुत ज़्यादा है।
यहाँ देखो।
लो जी, हमारे लास्टा धार में तो अभी भी बर्फ़ है और खेतों में तो अभी तक बर्फ़ दिखाई दे रही है, घर के पास भी थोड़ी थोड़ी बर्फ़ होगी आई होप. तो अभी यहाँ पे पिघली नहीं है, इस वजह से कीचड़ बहुत ज़्यादा हो चुका है, चलना थोड़ा सा ध्यान से पड़ता है ऐसे में। घर के पास तो सिर्फ़ यहाँ बची है बर्फ़ और बाकी घर के अंदर भी सारी क्लीन हो गया, बस एक दो ये है। और घर के साथ इन्होंने साफ़ कर दी है सारी बर्फ़, साइड में रखी है थोड़ी बहुत। ओ भाई घर से बाहर भी निकल जाओ घर के लोग।
यार
कैसी रही भाई बर्फ़?
बर्फ तो मस्त है।
कैसी रही बर्फ़?
बर्फ तो खूब है भाई।
बढ़िया।
बढ़िया।
तो निकाल दिया आपने बर्फ़ जब। तो अभी मैं और दादी घर पहुँच चुके हैं और मुझे बैक टू बैक दो व्लॉग्स एडिट करने होंगे जल्दी से जल्दी, ताकि आप लोगों को भी वो दिखे। और मैं सोच रहा हूँ अब कि ये इस व्लॉग को भी यहीं पे ख़त्म करता हूँ। आज मैंने आपको सुबह पूजा दिखाई जो हमारे मंदिर में हुई और अपना जन्म स्थान भी दिखाया जहाँ पे मेरा जन्म हुआ। नॉट मेरा, बल्कि मेरा रुबीना दीदी और रोहिन दीदी का जन्म हुआ। कल मिलूँगा नए व्लॉग में नई सोच के साथ, नए दिन के साथ। तो अभी मैं सोच रहा हूँ अब थक भी गया, थोड़ा सा रेस्ट करेंगे। तो इस ब्लॉग को यहीं पे खत्म करता हूँ। अगर आज का व्लॉग अच्छा लगा हो तो आज के व्लॉग को लाइक, शेयर, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और देखते रहे akshay dilaik vlogs और जुड़े रहे अगले व्लॉग्स के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।